आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं class 10 GEOGRAPHY का जो हमारा कृषि चैप्टर है, उसमें से हम आज महत्वपूर्ण जो है MCQ करने वाले हैं, जो कि इस बार हमारा जो है कृषि चैप्टर आएगा और MCQ हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखिए। अगर आप कमेंट करेंगे तो इस जो है सारे क्वेश्चन का जो है पीडीएफ का लिंक भी हम आपको दे देंगे, अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो। तो चलिए फिर हम वीडियो को शुरू करते हैं। साथ ही साथ इस वीडियो के लास्ट में आपको हम जो हमारी एनसीईआरटी के बुक में जो चार MCQ है वो भी हम आपको कराएंगे, और किसी किसी MCQ से हम आपको उसमें से हम दो MCQ भी बनाए हैं। इस तरह से आपको इस वीडियो को देखने के बाद आपको 40 से 50 MCQ जो है आपको लर्न हो जाएगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 12 मिनट की वीडियो होगी, आप पूरा समय दीजिए, आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है, जो कि इस बार हमारा MCQ बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप वीडियो को प्लीज़ पूरा देखिए। पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, भारत में रबी की फसल कब बोई जाती है? अक्टूबर, नवंबर, मार्च, अप्रैल, जून, जुलाई, इनमें से कोई नहीं। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर पहला वाला सही होता है, अक्टूबर नवंबर में रबी फसल बोई जाती है और ये फरवरी मार्च में काट ली जाती है। अगर इसमें आ गए सर्दियों में या मानसून में या गर्मियों में, तब आपको यहाँ पर सर्दियों में करना है, क्योंकि हमारा अक्टूबर नवंबर में सर्दियाँ आ जाती है, सर्दियों मतलब शुरू हो जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में रबी, यहाँ पर रबी रहेगा, रबी मौसम में उगाई जाने वाली फसलें कौन सी है? गेहूं, मटर और सरसों, चावल, जूट, मक्का और सोयाबीन, खीरा, खरबूजा, सब्जियां, गन्ना और तंबाकू। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर पहला वाला सही होता है, गेहूं, मटर और सरसों, जो कि हमारा अक्टूबर नवंबर में बोया जाता है और फरवरी मार्च में लगभग काट लिया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में खरीफ की बोरो फसल कौन सी है? तो यहाँ पर हम जो है बोरो को जो है हम खरीफ की फसल कहते हैं। तो यहाँ से अगर आपको MCQ में आ गया बोरो क्या है, एक ऑप्शन दे दिए गए आपको खरीफ की फसल, रबी की फसल, जायद की फसल, तो, तो आपको यहाँ पर ऑप्शन में सही करना है खरीफ की फसल। और भारत में जो है तीन मौसम की फसलें होती हैं, रबी फसल, जायद फसल और खरीफ फसल। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर ए है गेहूँ, बी सरसों, सी चावल और डी वाला हमारा है मटर। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है सी वाला, यानी कि चावल। अगला प्रश्न देखते हैं, यहाँ पर एक आपको क्वेश्चन दे रहे हैं, जो कौन से मौसम की फसल है। अगर आपको आ रहा है तो आप कमेंट कर दीजिए, नहीं आ रहा है तो आपको हम वीडियो को लास्ट में इसका आंसर ज़रूर बताएंगे। फ्रेंड्स एक रिक्वेस्ट है, आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए। देखते हैं निम्नलिखित में जायद की कौन सी फसल है? मूंग और गेहूं, सरसों, उड़द, तरबूज और खीरा। तो हमारी आपको पहले बता दें, जायद की फसल हमारी फरवरी मार्च में, सॉरी मार्च अप्रैल में लगभग बोई जाती है और जून जुलाई में ये काट ली जाती है। इसमें ज़्यादातर जैसे खरबूजा, खीरा, ककड़ी यही सब बोया जाता है, जो कि कम समय में पूरा उत्पादित हो जाता है।
जो कि कम समय में जो है हमारा हो जाता है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन सही होता है चौथा वाला, तरबूजा और खीरा। अगला प्रश्न देखते हैं, झूम क्या है? एक लोक नृत्य, एक नदी का नाम, कृषि का एक प्रकार, इनमें से कोई नहीं। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है सी वाला, झूम जो है एक कृषि का प्रकार है जिसे हम कर्तन दहन प्रणाली भी कहते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, उत्तर पूर्वी राज्यों असम, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड में कर्तन दहन प्रणाली को क्या कहा जाता है? पमलू, दीपा, झूम, इनमें से कोई नहीं। तो हमारा जो है इन राज्यों में जो है कर्तन दहन प्रणाली को हम जो है झूम कहते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, एक आपको याद रख लीजिएगा, अगर आपको MCQ इससे और भी बन सकते हैं, जैसे कर्तन दहन प्रणाली को मणिपुर में जो है पमलू कहते हैं और छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में इसे दीपा कहा जाता है। इसी पर आधारित आपको हम एक क्वेश्चन दे रहे हैं, अगर आपको आ रहा है तो आप कमेंट कर दीजिए, नहीं तो आपको वीडियो को लास्ट में ज़रूर बताएंगे। मेक्सिको और मध्य अमेरिका में झूम को जो है क्या कहा जाता है, यानी कर्तन दहन प्रणाली को क्या कहा जाता है। अगला प्रश्न क्या है, झूम किस तरह की कृषि है? ऑप्शन ए प्रारंभिक कृषि निर्वाह, सॉरी प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि, गहन जीविका कृषि, वाणिज्यिक कृषि, इनमें से कोई नहीं। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर पहला वाला सही होता है, प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि, यानी कि ये कृषि जो है हमारी पूरी तरह से प्राकृतिक पर निर्भर होती है। अगला प्रश्न देखते हैं, इसमें कोई भी उर्वरक यंत्र का प्रयोग नहीं किया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, दालों में पर्याप्त मात्रा में क्या हो जाता है, यानी कि दाल किस चीज़ का स्रोत है। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर बी, सॉरी सी उल्टा ऑप्शन हो गया है, लेकिन हमारा यहाँ पर प्रोटीन सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत की अर्थव्यवस्था को मुख्य आधार क्या है? तो हमारा भारत की अर्थव्यवस्था का जो मुख्य आधार है वो है कृषि। अगला प्रश्न देखते हैं, इनमें कौन राज्य चाय का प्रमुख उत्पादक है, यानी कि किस राज्य में सबसे ज़्यादा चाय का उत्पादन होता है? झारखंड, महाराष्ट्र, असम, पश्चिम बंगाल। तो हमारा चाय का सबसे ज़्यादा उत्पादन असम में होता है। अगर आपको ऐसा क्वेश्चन आ गया यहाँ पर कितने बागान हैं, तो यहाँ पर हमारे 750 बागान हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, चावल के उत्पादन में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर है? बिहार, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है डी वाला, यानी कि पश्चिम बंगाल नंबर वन पर है। चावल के उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है बी वाला, यानी कि दूसरा। पहले स्थान पर हमारा है चीन है। तेरहवां प्रश्न क्या है, महाराष्ट्र किस फसल की खेती के लिए प्रसिद्ध है? धान, कपास, कहवा, कहवा मतलब काफ़ी होता है, जूट। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है कपास। महाराष्ट्र में हमारी काली मृदा पाई जाती है और जो काली मृदा जो है कपास के लिए उपयुक्त मिट्टी मानी जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं, कहवा काफ़ी का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? असम, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है बी वाला, यानी कि कर्नाटक में। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में शुद्ध बोई गई भूमि कितने हेक्टेयर है? यानी कि कितने जो है शुद्ध जो है कृषि होती है कितने भूमि पर? पाँच करोड़ हेक्टेयर, चौदह लाख हेक्टेयर, चौदह करोड़ हेक्टेयर, छत्तीस करोड़ हेक्टेयर। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है सी वाला, चौदह करोड़ हेक्टेयर। छठवां प्रश्न क्या है, तिलहन उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो हमारा तिलहन उत्पादन में भारत का हमारा पहला स्थान है। अगला प्रश्न देखते हैं, पंजाब की मुख्य फसल कौन सी है? बाजरा, धान, चाय, गेहूं। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है डी वाला, यानी कि गेहूं। अगला प्रश्न देखते हैं, चाय किस प्रकार की कृषि फसल है? रोपड़, रोपड़, निर्वाह कृषि, आदिम कृषि, रबी। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर पहला वाला सही होता है रोपड़, यानी कि जो लंबे समय के लिए होता है। इसकी चाय की जो हमारी झाड़ियाँ होती है और ये लंबे समय की कृषि होती है। अगला प्रश्न देखते हैं, इनमें से कौन दलहन की फसल नहीं है? चना, अरहर, बाजरा, मसूर। इससे पहले हम आपको दलहन मतलब जिसमें हमारी जिन जो है अनाज में हमारा प्रोटीन पाया जाता है, तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है सी वाला, इसमें जो है ये जो है दलहन की फसल नहीं है। भारत विश्व का लगभग कितना प्रतिशत काफ़ी कहवा जिसे कहते हैं उत्पादन करता है? दो परसेंट, चार परसेंट, पाँच परसेंट, छः परसेंट। तो हमारा जो है चार परसेंट सही हो जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं इक्कीसवां, निम्नलिखित में कौन सा उद्योग कृषि से संबंधित है? जूट, उर्वरक, लोहा इस्पात, सीमेंट। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है ए वाला, यानी कि जूट। ट्वेंटी टू प्रश्न देखते हैं, रागी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है? बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, कर्नाटक। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर डी वाला सही होता है, कर्नाटक। एक चीज़ और आपको हम बता दें, अगर ऐसे MCQ आ गया रागी में पर्याप्त मात्रा में क्या पाया जाता है, तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है, सही होगा आयरन पाया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, बाजरा का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, बिहार। तो ये बाजरा का सबसे बड़ा जो उत्पादक राज्य है वो है राजस्थान। अगला देखते हैं, कौन सा राज्य जूट का सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है? बिहार, असम, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल। तो जो हमारा ऑप्शन सही होता है पश्चिम बंगाल। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा राज्य प्रमुख गन्ना उत्पादक है? उत्तर प्रदेश। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है उत्तर प्रदेश जो है भारत में सबसे नंबर वन पर है गन्ना उत्पादन में। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में केले का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है महाराष्ट्र। अगला प्रश्न देखते हैं, कपास, जूट यहाँ पर पटसन रहेगा, कौन सी फसलें हैं? खाद्यान्न फसलें तो नहीं है, पेय फसलें भी नहीं है, ये जो है हमारी रेशे वाली फसलें होती हैं, कपास, जूट और पटसन। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से देश में स्थानांतरण कृषि को स्थानीय भाषा में रोका कहा जाता कहते हैं? वेनेजुएला, ब्राजील, इंडोनेशिया, वियतनाम। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है बी वाला, ब्राजील। स्थानांतरण कृषि क्या होता है? यहाँ पर कुछ समय के लिए मिट्टी में जब तक उर्वरक रहता है, अनाज पैदा करने की क्षमता रहती है, तब तक वहाँ पर कृषि की जाती है और कुछ समय के लिए छोड़ दी जाती है, इसे हम झूम कृषि भी कहते हैं।
फ्रेंड्स, आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर किया दीजिएगा। उनतीसवां प्रश्न कौन सा है? कौन सा राज्य ज्वार का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है? कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है महाराष्ट्र। अगला प्रश्न देखते हैं, गन्ने की फसल तैयार होने में लगभग कितना समय लगता है? तो ये क्वेश्चन जो लोग गांव में रहते हैं वो ज़्यादातर जानते होंगे। गन्ने के उत्पादन में हमारा जो समय काल होता है वो होता है एक वर्ष। अगला प्रश्न देखते हैं, दूध के उत्पादन में लाई गई क्रांति को कौन सी क्रांति कहते हैं? हरित क्रांति, नीली क्रांति, श्वेत या सफ़ेद क्रांति? उपयुक्त में कोई नहीं। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है श्वेत क्रांति। शायद जो दूध जो है हमारा सफ़ेद होता है, शायद इसीलिए इसे हम श्वेत क्रांति भी कहते हैं शायद। रबर की खेती भारत के किस राज्य में, यहाँ पर किस रहेगा, किस राज्य में की जाती है? तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है केरल, गुजरात, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर ए वाला सही होता है, केरल। अगला प्रश्न देखते हैं, कपास उत्पादन के लिए उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? अभी हमने आपको बताया था कपास जो है काली मिट्टी के लिए, मतलब कपास के लिए काली मिट्टी ज़्यादा उपयुक्त होती है। तो हमारा ऑप्शन भी यहाँ पर सही होता है बी वाला, काली मिट्टी। कृषि से संबंधित कौन सी क्रांति है? हरित क्रांति, श्वेत क्रांति, पीली क्रांति, उपरोक्त सभी। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है ए वाला, हरित क्रांति। दक्षिण भारत में सर्वाधिक गन्ना उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? ये दक्षिण भारत में पूछा गया, यानी कि कर्नाटक, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश में से हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है महाराष्ट्र। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस फसल को सुनहरा रेशा का नाम से जानते हैं? तो हमारा होता है जूट। जूट को हम सुनहरा रेशे के नाम से भी जानते हैं। निम्नलिखित में कौन सी दलहन फसल खरीफ फसल है? यहाँ पर जो है दलहन फसल तो ये जो है हमारी चारों हैं, लेकिन आपको यहाँ पर खरीफ फसल बतानी है। तो हमारा ऑप्शन सही होता है बी वाला ऑप्शन हमारा सही होगा। देखते हैं, चावल उत्पादन के लिए निम्नलिखित में कौन सी भौगोलिक दशाएं आवश्यक हैं? ए ऑप्शन है तापमान 25 डिग्री सेल्सियस, वर्षा 100 सेंटीमीटर से ऊपर, मृदा जड़ोल जड़ोड़, उपयुक्त सभी। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश। तो यहाँ पर होता है हमारा ऑप्शन उत्तर प्रदेश ही है, पहले हमने आपको ये बताया था। हरित क्रांति सबसे अधिक सफल रही पंजाब और तमिलनाडु में, पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश में, सी ऑप्शन हरियाणा में, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र में। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है बी वाला। अगला प्रश्न देखते हैं, अब हमारा जो है प्रश्न जो है समाप्त हुआ। अब हमारा यहाँ से एनसीईआरटी का जो चार प्रश्न है वो आ गया। निम्नलिखित में से कौन सा, और इसके आगे जो हमने आपको कुछ क्वेश्चन दिए थे उसका आंसर भी हमने हमने आपको बताने वाला हूँ। और फ्रेंड्स अगर आपको और भी वीडियो देखनी है तो आपको लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और आई बटन में भी मिल जाएगी। तो पहला ऑप्शन यहाँ पर हमारा, निम्नलिखित में कौन सा उस कृषि प्रणाली को दर्शाता है जिनमें एक ही फसल लंबे चौड़े क्षेत्र में उगाई जाती है? स्थानांतरित कृषि, बागवानी, रोपड़ कृषि, गहन कृषि। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है बागवानी कृषि सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, इनमें से कौन सी रबी फसल है? चावल, चना, मोटा अनाज, कपास। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है चना वाला हमारा रबी फसल है जो कि अक्टूबर नवंबर में उगाया जाता है और फरवरी मार्च में काट लिया जाता है। इनमें से कौन सी एक फलीदार फसल है? दालें, जौ, तिल, मोटे अनाज, तिल। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर सही होता है दालें। अगला प्रश्न देखते हैं, न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी सहायता मूल्य। अब यहाँ पर जो हमने आपको क्वेश्चन दिया था, जौ जो है किस मौसम की फसल है? तो हम आपको बता दें जौ जो है रबी मौसम की फसल है। और एक और दिया था मैक्सिको और मध्य अमेरिका में जो है झूम को कर्तन दहन प्रणाली को क्या कहते हैं? तो उसे हम मिल्पा कहते हैं, मिल्का के नाम से जानते हैं। तो फ्रेंड्स अगर प्लीज़ वीडियो लाइक वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को हमारे ज़रूर जो है लाइक कर दीजिएगा। Thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।